हरे कृष्णा। आज के कार्यक्रम में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। हमारे वक्ता हैं श्रीमान प्रशांत मुकुंद प्रभु जी। प्रभु जी ने दिल्ली विश्वविद्यालय से इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री में ग्रेजुएशन करने के पश्चात Symbiosis Institute of Business Management से एमबीए किया है। प्रभु जी कॉरपोरेट व मीडिया के विभाग में भी कार्य कर चुके हैं। श्रीमान प्रशांत मुकुंद प्रभु जी iskcon के संस्थापक आचार्य भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद के प्रिय शिष्य परम पूज्य गोपाल कृष्ण गोस्वामी महाराज के दीक्षा प्राप्त शिष्य हैं। वर्तमान में प्रभु जी iskcon दिल्ली के अनेक प्रचार कार्यक्रमों यथा भगवत कथा एवं भगवान नाम प्रचार कार्य में भी अपना योगदान प्रदान कर रहे हैं। तो आइए श्रवण करते हैं श्रीमान प्रशांत मुकुंद प्रभु जी के श्रीमुख से। धन्यवाद। हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा। आज हम आपको इस श्रीमद् Bhagavad-gita के अंतिम अध्याय उपसंहार संन्यास की सिद्धि के बारे में वर्णन करने जा रहे हैं। इस अध्याय में 78 श्लोक है, 78 श्लोकास, जिसमें भगवान श्री कृष्ण ने पूर्ण ज्ञान प्रदान किया है अर्जुन को। तो हम इस अध्याय को अगर ध्यान से सुने तो हमें पता चलेगा कि सही मायने में Bhagavad-gita को पढ़ना और दूसरों को देने का क्या फल मिलता है। आप देखिए, इसकी एक पद्म पुराण की प्राचीन कथा आती है। बताया गया कि संसार के अगर कोई व्यक्ति यातना जाल को, इस संसार की यातनाओं को, दुखों को समाप्त करना चाहता है, तो पद्म पुराण में ये विशेष लिखा है कि ये व्यक्ति अगर इस कथा को, इस Bhagavad-gita के 18वें अध्याय की कथा की महिमा को सुन लेता है, 18वें अध्याय को पढ़ लेता है, तो उस व्यक्ति को ये एक बढ़िया रसायन प्राप्त होगा जिससे वो यातना जाल को काट सकता है। कई लोग बोलते हैं ना, मैं तो जी ग्रस्त जाल में फंसा हूँ, मैं तो जी संसार के जाल में फंसा हूँ, निकलूं कैसे? तो निकलने का उपाय बताया जा रहा है, संसार के जाल से निकलने का उपाय। <laughs> तो ये कथा को ध्यान से सुनना चाहिए। इसके अंदर बताया गया कि मेरुगिरी, जो मेरु पर्वत है, उसकी चोटी पर अमरावती नामक एक नगरी है, जहां पर स्वर्ग लोक में राजा रहते हैं, जिसे विश्वकर्मा ने बनवाया, राजा इंद्र और उनकी पत्नी शची। तो शची और इंद्र दोनों वहां पर रहते थे।
एक श्री चैतन्य महाप्रभु की माता है, उनका नाम भी शची माता है, परंतु ये वो शची नहीं, ये इंद्र की पत्नी है जिनका नाम है शची। इंद्र और शची बैठे थे और कुछ देवी देवताओं के, क्योंकि राजा इंद्र हैं, ये कुछ देवी देवताओं के बारे में चर्चा कर रहे थे, इनका डिपार्टमेंट कैसा चल रहा है। जैसे शक्ति का डिपार्टमेंट दुर्गा जी को दिया गया है, पानी का डिपार्टमेंट जो है वो इंद्र भगवान के पास में स्वयं उन्होंने रखा हुआ है, वायु का डिपार्टमेंट वायु देवता के पास में है, सूर्य का डिपार्टमेंट विवस्वान जी के पास में है, चंद्रमा का डिपार्टमेंट सोमदेव के पास है। तो हर एक डिपार्टमेंट की कोई ना कोई हेड है। सैन्य निरीक्षण कार्तिकेय के पास में है। तो इस प्रकार से शुभ और लाभ देने की शक्ति, विघ्न हरने की, भौतिक विघ्न हरने की शक्ति गणेश जी को दे दी, और भगवान नरसिंह के पास में आध्यात्मिक और भौतिक विघ्न हरने की शक्ति है। इस प्रकार से आप देखेंगे सभी देवी देवताओं को, डेमी गॉड जितने भी हैं उन सबको अलग अलग डिपार्टमेंट का हेड। इसी बारे में कुछ चर्चा कर रहे थे इंद्र, तभी देखते हैं एक आदमी आकर के वहां धम से कूद पड़ा। जैसे ही एक आदमी वहां पर कूदा तो देखते हैं इंद्र के स्वर्ग लोक में कौन कूद पड़ा। इंद्र तो देवताओं के भी राजा हैं, ये कौन आ गया? ना असुर है ना देवता है, कौन आ गया? तभी घबरा करके इंद्र गिर पड़े अपने सिंहासन से और उनका मुकुट नीचे गिर गया। वहीं राज दरबार में खड़े ऋषि मुनियों ने उठाकर के इंद्र का मुकुट इस नए व्यक्ति के सिर पे लगा दिया। इंद्र हैरान हो गए, ये तो बेइज्जती है सरासर, मेरा मुकुट हटा करके इसके सर पर लगा दिया। तो उन्होंने कहा क्योंकि अब ये राजा बनने वाले हैं इंद्र लोक के, आपका समय समाप्त हो गया। समझ रहे हैं? अगर इंद्र बन जाएंगे, राजा भी बन जाएंगे उस लोक के, फिर भी आपको इस मृत्यु संसार में वापिस आना पड़ेगा। कुछ लोग सोचते हैं स्वर्गवासी हो गए, मोक्ष पा लिया, बस। पिताजी स्वर्गवासी हुए, उनके नाम से धर्मालय बना दो, भंडारे करा दो, बस हो गया जीवन समाप्त। हम ये नहीं कहते कि ये गलत है, परंतु ये पूर्ण नहीं है, पूर्ण नहीं है। पूर्णता कैसे आएगी? इस कथा में बताया गया कि ये तो घबरा गया इंद्र, कहा मुझे क्यों निकाल दिया। तो ये फिर इस बारे में चर्चा करने के लिए सोचने लगे कि मैं क्या करूं। शास्त्र कहते हैं कि अगर कोई व्यक्ति पुण्य करता है, जैसे अस्पताल बनवाता है, गरीबों को कपड़े देता है, दवाइयां बांटता है, तो वो भंडारे आदि करने से पुण्य प्राप्त करेगा, पुण्य अर्जित करके क्या करेगा, ऊपर स्वर्ग लोक में जाएगा। जैसे ही स्वर्ग लोक में पहुंचेगा, आपके गले में एक माला पहना दी जाएगी, बोले वेलकम वेलकम, आप नए राजा जैसे इसके सर पर मुकुट लगा दिया गया और कहा आप आकर के बैठ गए, आइए बैठिए। और जैसे जैसे इसकी पुष्प माला सूखने लगेगी सूखने लगेगी, एक एक फूल सूखता जाएगा। जिस दिन पूरी माला सूख गई, लात मार कर के स्वर्ग लोक से नीचे भेज दिया जाएगा। क्षीणे पुण्यम मृत्यु लोकम विशंति। आप मान लीजिए अमेरिका घूमने गए, पांच लाख रुपए लेकर के, अमेरिका में तभी तक घूम पाएंगे जब तक पांच लाख है, क्योंकि आप वहां के सिटीजन नहीं, आप वहां धन अर्जित नहीं कर रहे, आप सिर्फ घूमने गए हैं। और जब वो पांच लाख समाप्त हो जाएंगे, वापस आपको इंडिया में आना पड़ेगा नया धन अर्जित करने। ऐसे ही पुण्य लेकर के आप घूमने के लिए स्वर्ग जाएंगे, लेकिन पुण्यशीन हो जाने पर, पुण्य समाप्त हो जाने पर पुनः पृथ्वी पर आएंगे नए पुण्य अर्जित करने के लिए।
तो आप सोचिए, जिसने पाप किया वो भी पृथ्वी पे आया, जिसने पुण्य किया वो भी पृथ्वी पर आया। तो फिर हमें ऐसा कुछ करना चाहिए जिससे ये पृथ्वी नरक और स्वर्ग के चक्र से हमें बचा करके ऐसे धाम में ले जाए। भगवान कहते हैं मेरे धाम में आना चाहिए जहां पर न सूर्य की जरूरत है न चंद्रमा की जरूरत है। न तद्भसाय तो सूर्यो न शशांक न पावकः यत गत्वा न निर्वर्तन्ते तद्धामं परमं ममः। मेरा वो धाम है जहां जाने के बाद वापस इस संसार में आना नहीं पड़ेगा। भगवान ने अनेकों बार अनेकों श्लोकों में इस बात की पुष्टि करी। जन्म करम च मे दिव्यम एवं यो वेति तत्वतः त्याक्त्वम देहम पुनर्जन्मम नेति ममेति सुअर्जुना। हे अर्जुन, उसका पुनर्जन्म नहीं होगा। इस श्लोक में बोला मेरे धाम में आने के बाद वापस नहीं आना पड़ेगा। तो इस प्रकार से अनेक श्लोकों में भगवान इस बात की वर्णन कर रहे हैं, लेकिन समझने में कई जन्म बीत जाते हैं। बहुनान जन्म जन्मनान्ते ज्ञानवान माम प्रपद्यन्ते। बहुत जन्मों के बाद में कोई ज्ञानी बनता है तब वासुदेव की शरण में जाता है और समझता है वासुदेवम सर्वमिति, वासुदेव ही हर चीज के पीछे कारण है। समहात्मा सुदुर्लभ, बहुत ही दुर्लभ नहीं, सुदुर्लभ, दुर्लभ से भी अति दुर्लभ ऐसे महात्मा मिलेंगे। तो इस प्रकार से ये जो ऋषि मुनि वेद वाक्य पढ़ने लगे और इस व्यक्ति को राजा बना दिया। अब ये जो ऑलरेडी इंद्र थे, इनको जब वापस हटा दिया गया, ये सोच में पड़ गए कि सारी अप्सराएं, मेरा सुख वैभव सब मुझसे छीन लिया गया। मैंने तो इतने पुण्य किए, इतने धर्मालय बनवाए, इतना मैंने दान दक्षिणा दिया, फिर मैं क्यों स्वर्ग से नीचे भेजा जा रहा हूं? इस बात को पूछने के लिए इंद्र को पूछा। इंद्र ने कहा क्षीर सागर जाऊंगा, विष्णु भगवान से पूछूंगा। भगवान विष्णु के क्षीर सागर में गया जहां विष्णु भगवान विराजमान थे। इंद्र ने उन्होंने भगवान से जाकर के प्रार्थना करी, स्तुति गान किया। भगवान विष्णु क्षीरोदकशायी विष्णु प्रकट हुए और कहा, इंद्र तुम यहाँ क्यों आए हो? कहा मेरे राज्य में एक इंद्र आ गया है जिसने सौ अश्वमेध यज्ञ नहीं किए हैं, वो राजा बन गया है। कुछ त्रुटि हो गई है प्रकृति में। मतलब कि अगर कोई सौ अश्वमेध यज्ञ कर ले तो ही वो राजा बनता है, लेकिन इंद्र ऐसा करने ही नहीं देता। कोई सौ अश्वमेध यज्ञ करने का प्रयास करता है, जैसे सगर महाराज ने किया, तो फिर उनका इंद्र घोड़ा चोरी कर लेता है। इस भगवत गीता के महात्म्य में आपने सुना कि इंद्र ने घोड़ा चोरी कर लिया। तो इंद्र घोड़ा चोरी इसलिए कर लेता है ताकि कोई अनुष्ठान पूर्ण ना करे। अनुष्ठान पूर्ण नहीं करेगा हाँ तो वो राजा नहीं बनेगा। लेकिन ये आदमी कैसे राजा बन गया, क्योंकि मैं तो जानता नहीं कि किसी ने अनुष्ठान किया हो पृथ्वी पर। तो भगवान क्षीरोदकशायी विष्णु ने कहा आपको इस प्रश्न का उत्तर देंगे कालिकी ग्राम में गोदावरी नदी के तट पर रहने वाले एक साधु, एक महात्मा। आप वहां जाइए कालकी ग्राम में। तो ये इंद्र कालकी ग्राम में एक ब्राह्मण का वेश रख के गया और पूछा कि हे प्रभु, इस संसार में ऐसा कोई उपाय बताइए जिससे पाप वृत्ति वाला व्यक्ति भी मुक्त हो जाए। पाप वृत्ति मतलब समझते हैं, मनोवृत्ति, एटीट्यूड हो, मन में ही वृत्ति हो कि पाप करना। हम हम हो सकता है कार्य ना करते हो पाप के, लेकिन मन में बड़े पापी विचार आते हैं। वैसे तो कलयुग में मन के विचारों के, मन के पाप का कोई फल नहीं है। मन के पाप जो है उनका कोई फल लगता नहीं है, क्योंकि मन के पाप माफ है। लेकिन मन के पाप आप सोचें माफ है, उनका कोई हमें फल नहीं मिलेगा, प्रतिक्रिया नहीं मिलेगी, रिएक्शन नहीं मिलेगा। लेकिन मन के पाप ठोस होकर के कर्मों में बदल जाते हैं। जो हम सोचते हैं वही फिर हम कर बैठते हैं। इसलिए हमें मन में बुरे विचार लाना, मन से पाप करना भी रोकना चाहिए। और मन से किया गया पाप तो माफ है, लेकिन मन से किया गया अपराध माफ नहीं है। तो अपराध करने से बचना चाहिए। वैष्णवों के प्रति, दूसरे भक्तों के प्रति हमें बचना चाहिए। मन से किया गया मनसा वाचा कर्मणा तीनों रूप से अपराध नहीं करना चाहिए, ना पाप करना चाहिए हम, वरना किसी ना किसी स्थिति में फंस जाएंगे। तो महात्मा ने यही बात उनको बताई और उनको कहा कि आप जानते हैं वो इंद्र राजा कैसे बन गया? क्योंकि उसने Bhagavad-gita के 18वें अध्याय का निरंतर 5 श्लोकों का जाप प्रतिदिन किया। अगर पूरा 18 अध्याय पढ़ लेता तो भगवान के धाम चला जाता। इंद्र क्यों बन गया? 5 श्लोक पढ़े और ज्यादा श्रद्धा नहीं थी, श्रद्धा विहीन था। 5 श्लोक पढ़कर ही राजा बन गया, स्वर्ग लोक का वासी नहीं हुआ, राजा बन गया। आप सुना होगा आपने महिमा में आधा श्लोक पढ़ करके स्वर्ग चले गए लोग, क्योंकि श्रद्धा जैसी जैसी अभी हमने सुना 17वें अध्याय में, 17 अध्याय बताता है श्रद्धा के विभाग के कारण अलग अलग गति होती है व्यक्ति की। जैसे एक गांव था, उस गांव में एक ब्राह्मण भी रहते थे और एक वैश्या भी रहती थी। वैश्या जो थी वो अपने देह व्यापार से बड़ी दुखी थी। वो सोचती थी, हे प्रभु काश वो दिन आए जब मुझे ब्राह्मण की तरह भगवान के आर्चा विग्रह की पूजा करना, जाप करना, भागवत पढ़ना, गीता प्रचार करने का मौका मिले। और वहीं पर ये जो ब्राह्मण था, ये जाति से ब्राह्मण था, हमेशा गीता पाठ करता था, भागवत करता था, पूजा करता था, लेकिन मन में विचार आते थे, देखो कितनी पैसे वाली बन गई है ये वैश्या, धन का देह का व्यापार करके धनी बन गई और मैं भगवान का सेवा करके भी निर्धन रह गया। इस किसी दिन इस वैश्या को पास जाऊंगा, इसको भोगूंगा और फिर इससे पूछूंगा धन का व्यापार कैसे करना चाहिए, काश मुझे इसका संग मिल जाए। किया नहीं था लेकिन विचार था। वैश्या ने भी ब्राह्मण का संग नहीं किया था, विचार था। मनोमयी, मन में ही भावना आई, दोनों ने, ब्राह्मण ने भी वैश्या का विचार किया, वैश्या ने ब्राह्मण का विचार किया। गांव में भूकंप आ गया, सभी लोग मारे गए। जैसे हमने सुना है हिंदुस्तान में, गुजरात में एक बड़ा भूकंप आया था, कई लोगों का वध हो गया, कई लोग मारे गए, कई लोगों की हत्या हो गई, मृत्यु आ गई भूकंप के कारण। इस प्रकार से आप देखिए, हम भी अगर गलत विचार रखें और कल को भूकंप या कुछ ऐसी आपदा आ जाए, आदि दैविक दुख आ जाए, तो फिर हमें शरीर छोड़ना पड़ेगा। शरीर छूटेगा तो जो अंत में विचार चल रहे होंगे उन्हीं विचारों को लेकर के हम नया शरीर धारण करेंगे। तो इसलिए हमें सभी विचारों से विमुख होकर के, मुक्त होकर के रात में भगवान का जाप करके सोना चाहिए। न जाने चलता हुआ पंखा सिर पे गिर जाए, एसी में आग लग जाए, कितने सारे होते हैं शॉर्ट सर्किट से आग लग जाती है, लोगों लोग जल जल के मर जाते हैं, कार चला रहे हैं कार की टंकी में आग लग जाती है। हर जगह मृत्यु हमारा पीछा कर रही है, हर पल हमारा पीछा कर रही है, लेकिन हम हैं आनंद ही आनंद में रहते हैं, हम लोग आनंद में रहते हैं। लेकिन जब ये दोनों जीवात्माएं यहाँ संयमपुरी पहुंची यमराज के लोक में निर्णय के लिए, तो बोला गया वैश्या को इसको भेज दो स्वर्ग में और ब्राह्मण को भेज दो नरक में। तो ब्राह्मण देव ने कहा, आ, रुकिए रुकिए यमराज जी, आपके चित्रगुप्त से लगता है कोई गलती हो गई, मैंने तो कभी जीवन में कोई पाप नहीं किया जिसके लिए नरक जाना पड़े, और इसने आज तक कोई पुण्य नहीं किया जिसके लिए इसको स्वर्ग मिल जाए। तो वहां पर संयमपुरी के यमराज ने वर्णन किया, कहते हैं अरे आपके विचारों की भी तो बहुत बड़ी महत्वता है, बिना विचार के बिना श्रद्धा के कोई कार्य करने का कोई अधिक फल मिलता नहीं है। यहाँ पर इस वैश्य ने सदा भगवान का स्मरण किया, भक्त का स्मरण किया, इसलिए इसको स्वर्ग प्राप्त हो रहा है, और आपने सदा इस वैश्या के गंदे व्यापार का स्मरण किया, जबकि आपके कार्य तो आप खाली ऊपर से एक्टिविटी कर रहे थे और उसका कोई औचित्य नहीं रहा, रिचुअल करते रहे ऊपर से, लेकिन मन में विचार गंदे चल रहे थे, इस कारण से आपको नर्क मिलेगा और इसको स्वर्ग मिलेगा। ऐसी ही स्थिति के बारे में कल्कि ग्राम के उन ब्राह्मण ने इस इंद्र को बताया और इंद्र को कहा कि आप भी Bhagavad-gita के 18वें अध्याय को पढ़िए। तब से वो इंद्र श्रद्धावान हो गया और भगवान के 18वें अध्याय का पूर्ण भोग करने लगा। उसका रोज रोज उसको पढ़ने लगा, रोज उसको पढ़ता था, रोज उसका ज्ञान अर्जित करता था, रोज उसको बोलता था। इस प्रकार से तो कालकी ग्राम के जो ये गुरुजी थे, इनसे जब इसने सुना इंद्र ने इतना सब, तो इंद्र की आंखें खुल गई। इसने भी Bhagavad-gita के 18वें अध्याय को पढ़ना शुरू कर दिया, गुरुजी से दीक्षा ले ली, हरि नाम का जाप करने लगा और अपने अंत काल में श्रद्धावान होकर के कई वर्षों तक जब इसने इस अध्याय का निरंतर पाठ किया, अंत में भगवान के धाम को गया। जब भगवान के धाम को ये जीवात्मा जा रही थी, तब पता चला, ओ मैं तो इंद्र के लोक में ही खुश था, इंद्र राजा बन के स्वर्ग लोक में, लेकिन जब मुझे हटाया गया तब मुझे पता चला इंद्र तो बहुत नीचे का स्थान है, स्वर्ग लोक तो बहुत नीचे का है। आप जानते हैं कि इस ब्रह्मांड की रचना कैसी है। हमारा लोक बिल्कुल बीच में आता है, जिसे पृथ्वी लोक कहते हैं, जहां मनुष्य रहते हैं। इसके नीचे 7 लोक हैं और इसके ऊपर 6 लोक हैं, लेकिन ये पूरा एक गोलाकार ब्रह्मांड में बंद है, जिसे भौतिक ब्रह्मांड, भौतिक सृष्टि कहते हैं। इसमें नीचे के जो 7 लोक हैं, उन लोगों के नाम है अतल, वितल, सूतल, तलातल, पाताल, रसातल, ये नीचे के सात लोक। इन अलग अलग लोकों में अलग अलग योनियों के लोग रहते हैं। जैसे अतल में बल वाले दानव रहते हैं जिनमें बल बहुत शक्तिशाली है, और अतल के नीचे वितल लोक में कौन रहते हैं? हट केशव नाम के शिव रहते हैं। शिव भी नीचे के लोक में एक अनेक शिव हैं। कुछ ग्यारह प्रकार के रुद्रों की चर्चा श्रीमद् भागवत में हुई है, तो एक शिव है हट केशव शिव जो वितल में रहते हैं। फिर सूतल में वामन देव भगवान वहां विराजमान है, बलि महाराज के साथ में रहते हैं। तलातल में मय दानव, मय दानव तलातल में रहते हैं। उसके नीचे आता है महातल, महातल में कालिया नाग रहता है। कालिया नाग की लीला आपने सुनी है, महातल में रहता है। और रसातल में असुर लोग रहते हैं। असुर, जैसे हमने पढ़ा था कि देवी और आसुरी विभाग, तो आसुरी विभाग के अगर होंगे, आसुरी स्वभाव की श्रद्धा होगी तो इस लोक में जाएंगे रसातल। और पाताल में वासुकी नाग रहता है, जिसे समुद्र मंथन में भगवान कृष्ण ने इस्तेमाल किया, उसकी मथानी बना के, रस्सी बना करके मंथन किया समुद्र का, क्षीर सागर का। अब इस पृथ्वी के ऊपर के लोगों की चर्चा करते हैं। पृथ्वी लोक से ऊपर है भूलोक, पितृलोक, जहां पर पितृ रहते हैं। जो भी जीवात्मा का निर्णय नहीं होता, स्वर्ग मिलेगा नर्क, उसका वेटिंग स्टेशन है पितृलोक। भूवलोक के ऊपर है स्वर्गलोक, और इस स्वर्गलोक के अंदर रहते हैं इंद्र, जहां से ये व्यक्ति नीचे चला गया था और वापस गीता का अठारहवां अध्याय पढ़ करके भगवान के धाम को चला गया। स्वर्गलोक के ऊपर है महालोक, महालोक के अंदर भृगु ऋषि रहते हैं। और महालोक के ऊपर है जनलोक, जनलोक में नवयोगेंद्र रहते हैं। जनलोक के ऊपर है तपलोक, तपलोक के अंदर सनत कुमार आदि रहते हैं, चार कुमार। और फिर है सत्यलोक, जहां पर ब्रह्मा जी स्वयं विराजमान है। तो हमको ये समझना चाहिए कि ब्रह्मा जी का लोक भी भगवान के धाम से नीचा है। कहीं ऐसा ना हो हम सोचें भाई स्वर्ग लोक की सबसे ऊंचा है, लोग इसके ज्यादा कुछ जानते नहीं, कहते हैं कि स्वर्ग ही जाना है बस। तो स्वर्ग लोक कितना नीचे रह गया? स्वर्ग लोक, जनलोक, तपलोक, महालोक, कितना ऊंचा सत्यलोक, ब्रह्मलोक जो है। तो इस प्रकार से ये भी ब्रह्मांड के हिस्से हैं, क्योंकि एक ना एक दिन ब्रह्मा जी को भी शरीर छोड़ना पड़ता है। अब आप सोच के देखिए, इंद्र बनना अच्छा है, क्योंकि अगर जब तक आप भक्ति नहीं करेंगे, आप इस ब्रह्मांड के इन चौदह लोगों के आवरण को तोड़ करके ऊपर भगवान के धाम में वैकुंठ में जा नहीं पाएंगे। लेकिन एक जो व्यक्ति इंद्र बना था, उसके भी पुण्य क्षीण हो जाने पर नीचे आया और साधु का संग करके, भक्ति का भजन करके ही वो भगवत धाम जा सका, है ना। ये नहीं कि स्वर्ग से ही शॉर्टकट मार के, क्योंकि स्वर्ग लोक में जाकर इतना सुख मिलेगा आदमी के पास समय कहाँ है कि वो भगवान का भजन करे। अरे जब थोड़ा दुख आता है, थोड़ा कष्ट आता है, तो लोगों पर भजन ज्यादा अच्छा हो जाता है। फिर भजन के बारे में जब महिमा सुन लेते हैं, फिर श्रद्धावान होकर भजन करते हैं, सुख आए दुख आए। लेकिन प्रारंभिक अवस्था में भगवान कहते हैं आर्त अर्थार्थी ज्ञानी जिज्ञासु, या तो धन की कमी से मेरे पास आते हैं, या तो फिर किसी दुख में मेरे पास आते हैं, या ज्ञान अर्जित करने के लिए मेरे पास आते हैं, या तो फिर किसी जिज्ञासा से मेरे पास आते हैं। यही चार प्रकार के लोग भगवान की शरण में जाते हैं। फिर जैसे जैसे उनकी श्रद्धा बढ़ती है, जैसा संग बढ़ता है, फिर उसके साथ में वो भगवान के धाम जाने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो ये चौदह लोगों का आवरण तोड़ करके कोई जाए तो वो वैकुंठ जा सकता है, अन्यथा वैकुंठ जाना असंभव है। हालांकि जाने का सरल रास्ता है। भगवान ने इस अठारहवें अध्याय के छियासठ नंबर श्लोक में एक बहुत महत्वपूर्ण संदेश दिया, जो कि प्राय iskcon के इस संस्था के सभी भक्त जानते हैं। पहले दिन से अंतिम दिन तक भगवान श्री कृष्ण ने अंतिम उपदेश दिया, सर्वधर्मान परित्याज मामेकं शरणं व्रज अहं त्वं सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः। मा शुचः। भगवान, भगवान कहते हैं डरो मत, सर्व धर्मान परित्याजम, सभी धर्मों का परित्याग करो। तो खाली हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई नहीं, किसी भी प्रकार का धर्म, मतलब स्त्री धर्म, पुरुष धर्म, मैं पुरुष हूं, मैं स्त्री हूं, मैं पिता हूं, मैं मालिक हूं, मैं करता हूं, सभी भावनाओं से मुक्त होकर के सर्वधर्मान परित्याजम माम एकम, भगवान ने कहा मेरी एक की शरण में आओ, अहम त्वम सर्व पापेभ्यो, मैं तुम्हें सभी पापों से मुक्त कर दूंगा, मा शुचः, डरो मत। कई बार लोग शरण में आने में डरते हैं, अगर हम कृष्ण की शरण में आए, इतने साल तक हमने देवी देवताओं की पूजा करी, परिवार की सेवा करी, तो क्या होगा? हम उनकी सेवा करने को मना नहीं करते, उनकी सेवा करिए, वो तो वो उन, उनको धन्यवाद दीजिए कि उनकी कृपा से, उनके संग से, उन देवी देवताओं के आशीर्वाद से आज आप कृष्ण भजन कर पा रहे हैं, क्योंकि कृष्ण ही वो भगवान है मुकुंद, जो मुक्ति प्रदान करते हैं। अंत में वरना आप किसी ना किसी लोक में फंस जाएंगे, फिर बोलेंगे ओ हो हम तो यहाँ फंस गए, हमें, हमने तो ध्यान ही नहीं दिया, बताते तो थे गीता पढ़ो गीता पढ़ो, लेकिन हमें नहीं पता था गीता पढ़ने की इतनी महिमा है कि ऊपर के लोक में चले जाते हैं, वैकुंठ चले जाते हैं, जहाँ जाने के बाद वापिस नहीं आना पड़ता। वैकुंठा जहाँ कोई कुंठा नहीं, कोई एंजाइटी नहीं, कोई स्ट्रेस नहीं, उस लोक में जाने के लिए ही इतनी मेहनत की जाती है। भगवान ने इतने शास्त्र हमें प्रदान किए हैं, हमें इन्हें ध्यान से पढ़ना चाहिए और ध्यान से लोगों को सुनाना भी चाहिए। भगवान श्री कृष्ण का प्रिय बनने का एकमात्र तरीका है। हमने जब इस श्लोक को पढ़ा था उसी दिन निर्णय ले लिया था कि अब बस भगवान की सेवा में अपना पूरा जीवन समर्पित करेंगे। ये श्लोक बहुत महत्वपूर्ण है। कहते हैं अठारहवें अध्याय के अंदर भगवान ने सड़सठ नंबर श्लोक में कहा, या इदं परमं गुह्यं मद्भक्तेषु अभिध्यासति भक्तिमयी परां कृत्वा एवं एव अशसि संशयम, इसमें कोई संशय नहीं है कि वो व्यक्ति मुझको प्राप्त कर लेगा। 68 नंबर, 68वां नंबर श्लोक जो है, इसमें भगवान कह रहे हैं कि अगर या इदम परमम गुह्यम, जो इस गुह्यतम ज्ञान को भगवान के भक्तों को सुनाता है, मद भक्तेषु अभिध्यासति, मेरे भक्तों को सुनाएगा, तो फिर क्या होगा, इसमें कोई संशय नहीं, माम एव एष्यसि, वो मेरे पास आ जाएगा, मेरे धाम को आएगा। ये श्लोक जब कोई सुन लेगा कि भगवान के धाम जाने का सरल रास्ता क्या है, पूरी गीता में भगवान ने बहुत कुछ चीजें बताई, लेकिन यहाँ सबसे सरल रास्ता बनाया, जितना गीता का महिमा समझ में आए उतनी महिमा दूसरे लोगों को वर्णन करने लग जाओ। बस जो दूसरे भक्तों को ये ज्ञान बताएगा वो भगवान के धाम को चला जाएगा। भगवान कहते हैं इसके अगले श्लोक 69 नंबर श्लोक में 18वें अध्याय में, न च तस्मात् मनुष्येषु किश्चितं प्रियकृतं भविताम न च मे तस्मात् अन्यम प्रियोतरो भुवि। पूरे भूमंडल में उससे अधिक ना तो कोई प्रिय हुआ है ना कोई प्रिय होगा। आपने इस कथा में भी सुना कि एक इंद्र ने जो कि ऊपर से नीचे फेंक दिया गया था, भगवत गीता के 18वें अध्याय को पढ़ा और उसने भगवत धाम को प्राप्त किया। तो जो भगवान के इस इस अध्याय को पढ़ता है, अन्य लोगों को गीता का प्रचार करता है, भगवान कहते हैं न च तस्मात्, उसके जैसा ना तो कोई प्रिय हुआ है ना भविष्य में कोई होगा। आपको इस बात का ज्ञान रखना चाहिए और इसी प्रकार से ये समझना चाहिए। भगवान कहते हैं जो इस संवाद की इन 18 अध्यायों को ध्यान से सुनता है, ध्यान से पढ़ता है, भगवत गीता को आत्मसात करता है, इन 700 श्लोकों को अपना जीवन बना लेता है, ये मैनुअल ऑफ लाइफ है एक व्यक्ति के जीवन जीने का तरीका। लोग बोलते हैं भगवान हमसे क्या चाहते हैं, हमें कैसे पता चलेगा? इस गीता को पढ़ने से पता चलेगा। और भगवान कह रहे हैं जो हमारे अर्जुन के संवाद को पढ़ता है वो बुद्धि से मेरी पूजा करता है। और अंत में संजय जो थे, जिन्होंने इस पूरी भगवत गीता को बैठ करके धृतराष्ट्र को सुनाया, अपने गुरु वेदव्यास से दिव्य चक्षु प्राप्त किए थे, वेदव्यास भी देख पाए और साथ में इसको संजय ने भी देखा। तो संजय अंतिम निर्णय लेते हुए इस अध्याय में कहते हैं कि यत्र योगेश्वर कृष्णः यत्र पार्थो धनुर्धरा तत्र श्री विजयोभूति ध्रुवा नीति मतिर्ममः। यत्र योगेश्वर कृष्ण, जहां कृष्ण है, जहां पर भगवान के भक्त अर्जुन जैसे भक्त हैं, वहां पर श्री और विजय, धन भी होगा, विजय भी होगी। ये ध्रुव नीति है, ये पक्की बात है, ऐसा मेरा मत है, संजय ने कहा। और आप जानते हैं पांडवों ने भगवान श्री कृष्ण का साथ कभी नहीं छोड़ा।
दुख में भी हमेशा दुखी रहे, वनों में भटके, लेकिन कभी ये नहीं बोला कृष्ण हमारे साथ ऐसा क्यों हो रहा है। सदा भगवान पर निर्भर रहे। आशा करते हैं आप भी भगवान के इस महत्वपूर्ण अध्याय को पढ़ेंगे और अन्य लोगों को इस Bhagavad-gita का वितरण करेंगे और अपने जीवन को सुखी बना के अंत में भगवान के धाम में वास करेंगे। हरे कृष्णा।
For more such devotional programs, please watch Hare Krishna Television. To get this channel, please contact your cable or DTH operator. For more information, please call 8767 845 845.